LotusAyurvedaIndia में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज हम बात करेंगे पुरुषों को प्रजनन स्वास्थ्य पर ध्यान देना जरूरी क्यों है। काम की व्यस्तता के चलते आज के समय में अधिकतर पुरुष अपनी सेहत को नज़रअंदाज कर जाते हैं, लेकिन पुरुषों की सेहत का असर उनके जीवन के अन्य हिस्सों पर भी पड़ता है। खराब सेहत का असर पुरुषों के प्रजनन स्वास्थ्य पर भी पड़ता है। दरअसल अधिकतर पुरुष प्रजनन स्वास्थ्य पर बात नहीं करते हैं, लेकिन संपूर्ण स्वास्थ्य की तरह ही प्रजनन स्वास्थ्य को महत्वपूर्ण माना जाता है। रिप्रोडक्टिव हेल्थ पर ध्यान देने से पुरुष कई तरह के यौन संक्रमण और fertility संबंधी समस्याओं से भी बच सकते हैं। पुरुषों द्वारा रिप्रोडक्टिव हेल्थ पर ध्यान देना क्यों जरूरी है वो जान लीजिएगा आप। पुरुषों में इनफर्टिलिटी की समस्या से बचाव के लिए रिप्रोडक्टिव हेल्थ का बेहतर होना बेहद जरूरी है। पुरुषों के वीर्य में विकार, स्पर्म काउंट कम होना या स्पर्म के मार्ग में रुकावट आदि कुछ समस्याओं को fertility से जोड़कर देखा जा सकता है। इसके अलावा fertility के कारण भी धूम्रपान, शराब, खराब डाइट व एक्सरसाइज ना करना आदि को शामिल किया जा, किया जा, जा सकता है। पुरुषों के इनफर्टिलिटी के क्या लक्षण होते हैं वो भी आपको बता रहा हूँ। रिप्रोडक्टिव हेल्थ को नज़रअंदाज करने से इनफर्टिलिटी की समस्या हो सकती है। इनफर्टिलिटी होने पर पुरुष इस बारे में बात करने से झिझकते हैं। इस समस्या में पुरुषों की शारीरिक संबंध बनाने में परेशानी होती है, जैसे पुरुषों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन, यौन इच्छा में कमी व इजैकुलेशन की समस्या आदि को शामिल किया जाता है। साथ ही टेस्टिकल में दर्द, सूजन व गांठ जैसे लक्षण महसूस हो सकते हैं। रिप्रोडक्टिव संबंधी समस्याओं की जांच कैसे होती आपके लिए इजी है, मैं अब बता देता हूं, आप सम, समझ जाएंगे। रोग की समय रहते पहचान करने से उसकी गंभीरता को दूर किया जा सकता है। रिप्रोडक्टिव हेल्थ से जुड़ी समस्या की जांच में मरीज के परिवार का मेडिकल हिस्ट्री, खून की जांच, स्पर्म टेस्ट किया जाता है। स्पर्म टेस्ट में स्पर्म काउंट, स्पर्म की गतिशीलता के बारे में जांच की जाती है।
पुरुषों को लाइफस्टाइल में योग व एक्सरसाइज को शामिल करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा पुरुषों को रिप्रोडक्टिव संबंधी किसी भी समस्या को नज़रअंदाज करना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे समय के साथ रोग बढ़ने की संभावना अधिक होती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो आपकी हेल्थ को लेकर, पुरुषों के हेल्थ को लेकर के। और अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी मैं आपको हर सवाल का जवाब दे पाऊँ। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलेंगे। धन्यवाद।